क्या आपको पता है ये कौन से फ्लावर के शीड बन रहे हैं? क्या आपको पता है ये कहाँ के हैं? क्या आपको पता है ये कौन से प्लांट के फ्लावर हैं? और क्या आपको पता है ये कौन से फ्लावर्स के शीड हैं? क्या आपको पता है इसकी खेती करना अलाउ क्यों नहीं है? गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ऐसे पौधे के बारे में, ऐसे फ्लावर वाले प्लांट के बारे में बताऊंगी जो हम अपने घर में लगा भी सकते हैं और नहीं भी लगा सकते। ये है मेरा प्लांट पोस्त यानी पॉप्पी प्लांट। इसको पॉपी फ्लावर प्लांट भी बोलते हैं। ये मैंने सीड से ही ग्रो किया था और इसके सीड्स तो बहुत सारे थे, मैंने ऑनलाइन सीड परचेस किए थे, उन्हीं को मैंने ग्रो करके ये वाला प्लांट बनाया है। तो ये वाला जो प्लांट है ये फूल देने वाला पौधा है और ये ज़्यादातर भूमध्य सागर वाले प्रदेश में पाया जाता है। इसकी खेती तो करते हैं लोग, पर ये अलाउ नहीं है। इसकी अगर कोई खेती करता है तो उसको सरकार से यानी आबकारी विभाग से हमें परमिशन लेनी पड़ती है। और इसके फ्लावर वैसे तो सुंदर लगते हैं, घर में हम इनको अगर लगाना चाहें तो हम एक आधा या दो पौधा हम लगा भी सकते हैं।
सबसे पहले इसकी खेती जो है वो भूमध्य सागर प्रदेश में ही हुई थी, उसी के बाद ये चारों तरफ इसका प्रचार हुआ है। और वैसे तो भारत में भी इसकी खेती होती है और चीन में होती है, तुर्की में होती है। भारत में उत्तर प्रदेश में और मध्य प्रदेश में और राजस्थान में इसकी खेती की जाती है और परमिशन लेकर ही इसकी खेती कर सकते हैं। इस पौधे में अफीम भी बनती है जो नशीली होती है और इसको पीली पोस्त भी बोलते हैं। जो पीले कलर के फ्लावर आते हैं ना, उसको पीली पोस्त भी बोलते हैं। और जब इसके फ्लावर्स ऐसे सूख जाते हैं तो उसमें से ऐसे सीड निकलते हैं। हम मार्केट से सीड से लाकर भी इस प्लांट्स को लगा सकते हैं। तो ये प्लांट ख़तरनाक भी होता है, बच्चों को इनसे दूर रखना चाहिए।
पर इस प्लांट को हम घरों में लगा सकते हैं। अगर ये प्लांट आपको सेव करना है यानी इसके सीड सेव करने हैं तो जब ये सूख जाते हैं तो इनको आप सेव कर लो और अगले सीज़न में आप इनको ग्रो कर सकते हैं। किसी भी शॉप पे इसके सीड्स मिल जाते हैं। अगर आपके पास सीड नहीं है तो सीड से आप ग्रो कर सकते हैं कि ईजिली लग भी जाता है। और जो इसके फ्लावर होते हैं वो बहुत ही प्यारे लगते हैं। तो सीड्स तो इसके ऐसे छोटे-छोटे होते हैं और ये डिफरेंट डिफरेंट कलर में आता है, जैसे पिंक में आता है, येलो में भी आता है और ये अलग-अलग कलर में इसके फ्लावर होते हैं। तो फ्रेंड, सीड से तो मैंने और भी बहुत सारे फ्लावर वाले प्लांट ग्रो किए थे। मैंने सारे ही सीड फ्लिपकार्ट से मंगवाए थे और उनसे बहुत सारे प्लांट मेरे ग्रो भी हुए हैं, कुछ मेरे ख़राब भी हो चुके हैं। तो ये अलग-अलग वैरायटी के फ्लावर वाले प्लांट हैं। ये मैंने टेरेस पे लगा रखे हैं, कबाड़ का यूज़ करके उन्हीं में ग्रो किए थे। तो ये देखो छोटे-छोटे प्लांट्स और भी हैं, उनमें फ्लावरिंग शुरू हुई नहीं है। और ये देखो जरबेरा के फ्लावर, इनमें फ्लावरिंग आई नहीं है। तो फ्रेंड्स, ये जो पॉपी फ्लावर आपको दिखाया है, पॉपी वाला प्लांट दिखाया है, वो मेरे पास एक ही है। तो वो आप घर में एक या दो या चार प्लांट उसके बना सकते हैं सिर्फ फ्लावर्स के लिए। बाकी उसमें अफीम बनती है उसी प्लांट से और वो जो नशीली होती है, ख़तरनाक भी होती है। तो बच्चों को, बूढ़ों को और फैमिली मेम्बर को उनसे दूर रखें और जब भी उनको हाथ से ऐसे टच करें तो अपने हाथों को अच्छे से क्लीन कर लें। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो मेरा थोड़ा सा छोटा है और अब आपको ये टेरेस गार्डन दिखा रही हूँ जो मैंने वेस्ट से ही बनाया है और आपको कई बार दिखा भी दिया। और ये छोटे छोटे बेबी प्लांट हैं मैरीगोल्ड के, ये भी मैंने शीट से ही ग्रो किए हैं और इन पॉली बैग में मैंने लगा रखा है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और मेरा ये जो टेरेस गार्डन है ये अच्छा लगता हो जो मैंने वेस्ट से बनाया है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक करना और शेयर ज़रूर करना। और भी आपको नए नए प्लांट्स दिखाती रहूँगी और मेरे को और भी बहुत सारे प्लांट लाने हैं। लास्ट में आपको ये जेड प्लांट का कलेक्शन दिखा देती हूँ। ये मैंने ज़्यादातर टेरेस पे रखे हुए हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपको अगर वीडियो यूज़फुल लगी हो तो इसको शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.